ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। आज मित्रों मैं आप सभी को एक ऐसा उपाय बताने जा रहा हूं जो धन को अपनी तरफ आकर्षित करता है। जी हां, यदि आप धन की तंगी से बरहाल हो रही हैं, आप अपने व्यवसाय पर पहुंचते हैं, अपनी दुकान खोलते हैं, अपने ऑफिस पर पहुंचते हैं और आपके पास कस्टमर नहीं आते या कस्टमर आने के बाद में कुछ बिना कुछ लिए चला जाता है, तो ये उपाय आपको ज़रूर करना चाहिए। आपके जीवन में धन की कमी है, आप धन प्राप्ति के रास्ते में आपके रोड़े अटके हुए हैं, तो आपको ये उपाय ज़रूर करना चाहिए। और आज मैं उपाय देने जा रहा हूं चांदी की मछली का। जी हां, ये चांदी की मछली है और ये कितनी शुभ होती है और ये कैसे धन को आकर्षित करती है, इसके बारे में मैं विस्तार से आप सभी को बताऊंगा। देखिए, ये जो चांदी की मछली है, मछली का जो संबंध है अगर ग्रह से जोड़ा जाए तो उसका संबंध है शनि ग्रह से, लाल किताब के अनुसार। और यदि इसको इसकी धातु देखी जाए तो ये चांदी है, चांदी का सीधा संबंध है चंद्रमा और शुक्र से, ठीक है। तो अब क्योंकि शनि क्योंकि कर्म फल दाता है, इसलिए मछली और ये चांदी यानी कि चंद्रमा और शुक्र, जो कि कहीं ना कहीं अपने आप में ही लग्जरी और पैसा है, ठीक है। अब ये शुभ इतनी मानी जाती है क्योंकि भगवान श्री नारायण ने अवतार लिया था मत्स्य अवतार, तो भगवान नारायण का स्वरूप मानी जाती है ये मछली। ये मछली धन को बहुत आकर्षित करती है। भारत में कई तो ऐसी जगहें हैं जहां पर मछली, मछली को देना, गिफ्ट में देना बहुत शुभ माना जाता है। यहां तक कि शादी विवाह में दूल्हे को मछली गिफ्ट की जाती है ताकि जो कन्या है जिसकी शादी हो रही है वो अपने वैवाहिक जीवन के अंदर उसको खुशियां प्राप्त हो। क्योंकि कहा जाता है कि जो चांदी की मछली होती है ये शुभ संकेतों को प्रकट करती है, यानी कि अच्छी खबरों को कहीं ना कहीं खींच के लाती है। जिस इंसान की ज़िंदगी के अंदर परेशानी बहुत ज़्यादा आ रही हो, उसको शुभ समाचार कम मिलते हो, उसकी ज़िंदगी में तकलीफें भरी हुई हों, धन का उसके जीवन के अंदर जैसे लोप हो गया हो, धन प्राप्ति में बाधाएं आ रही हों, उनको अपने घर की ईशान दिशा यानी कि नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन के अंदर इस चांदी की मछली को अवश्य रखना चाहिए। इसको इस प्रकार से रखें कि इसका मुख जो है वो घर की तरफ हो, यानी कि नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन के अंदर ये चांदी की मछली रखना बेहद शुभ माना जाएगा। इसी के अलावा यदि आप इस चांदी की मछली को अपने व्यवसाय स्थान पर यानी कि अपने ऑफिस या अपनी दुकान पर ईशान कोण में लगाते हैं और जब आप दुकान खोलते हैं या ऑफिस पहुंचते हैं तो सबसे पहली, सबसे पहली निगाह आपकी इस मछली के ऊपर होनी चाहिए। जब आप घुसते ही दुकान में ना इस मछली को देखोगे ना, उस दिन देखिएगा कितने ग्राहक आपको प्राप्त होंगे और कितनी तेजी से आप ग्रोथ करोगे, धन वृद्धि होगी। लेकिन याद रखिएगा कि इसका मुख दुकान की अंदर की तरफ होना चाहिए। देखिए चांदी की मछली है और ये इस तरह से ना ऐसे हिलती भी है, जैसे कि पानी में मछली तैरती है ना, ये वैसे तैरती भी है, मतलब उस तरह से मतलब तैरती हुई सी दिखती है, हिलती हुई, इतनी शानदार तरीके से इसको बनाया गया है। तो ये चांदी की मछली हो गई। तो दुकान में और अपने घर में, घर में भी सुबह जगने के बाद में आप मछली का दर्शन करें।
तो आपके लिए दिन प्रतिदिन प्रगति के मार्ग खुलेंगे। एक और बात मैं आपको बताता हूं, इस ये तो रही बड़ी मछली, इसके अलावा छोटी मछलियां भी आती हैं। जैसे कि ये देखिए, ये छोटी-छोटी मछलियां हैं, बहुत छोटी सी, देखिए एक उंगली का जो आगे का हिस्सा होता है उससे भी छोटी है, ठीक है। ये छोटी-छोटी मछलियां भी मिलती हैं। ये छोटी-छोटी दो मछलियां हैं, इनको जोड़े के साथ आप अपने पर्स में रखिए। जब आप अपने उस पर्स में इन दो मछलियों को रखोगे, छोटी-छोटी हैं चांदी की, पर्स में रखोगे तो ये धन को आकर्षित करेंगी। साथ ही साथ मित्रों, साथ ही साथ आपको अच्छी खबरें मिलना शुरू हो जाएगा। ये बहुत शुभ है क्योंकि इसको वास्तु में, फेंगशुई में बहुत शुभ माना जाता है मछली के लिए। इसी के अलावा यदि आपकी कुंडली में कहीं भी शनि और चंद्रमा की युति है, या चंद्रमा पर शनि की दृष्टि पड़ रही है, या चंद्रमा शनि की राशि यानी कि, अ, मकर, मकर राशि और कुंभ राशि में बैठे हुए हैं और आपको चंद्रमा से संबंध, सम-, संबंधित समस्याएं आ रही हैं, शनि से संबंधित समस्याएं आ रही हैं, तो आप इनका और भी प्रयोग कर सकते हैं कि ये चांदी की मछली लेकर के छोटी-छोटी मछली चांदी की लेनी है और इसके ऊपर काजल लगाना है, क्योंकि काजल शनि का है, तो आपको काजल इसके ऊपर लगा लेना है। और काजल लगाने के उपरांत आप इन मछलियों को शनिवार के दिन बहते हुए पानी में जल प्रवाह कर दें। कितनी मछली जल प्रवाह करनी है? आपकी कुंडली के जिस घर में ये योग बन रहा हो, चंद्रमा और शनि का मेल हो रहा हो, उतनी ही मछलियां आपको जो है जल प्रवाह करनी है। मान लीजिए कि कुंडली के, अ, दूसरे घर में है तो दो मछलियां, चौथे घर में तो चार मछलियां। इसके अलावा अगर बहता पानी ना मिले तो आप मंदिर में भी चांदी की इन मछलियों को दान कर सकते हैं काजल लगा करके। तो शनि और चंद्रमा का जो मेल है, जिसमें व्यक्ति डिप्रेशन में जाता है और कहीं ना कहीं परेशानियों में फंसता है, उस दोष से भी आपको मुक्ति मिलेगी। तो ये छोटी-छोटी दो मछली हैं, ये एक बड़ी मछली है। आप इनको आसानी से प्राप्त करने के लिए हमारी वेबसाइट पर जाके विजिट कर सकते हो, वहाँ से भी आपको ये दोनों ही मिल जाएंगी। आप वहाँ से भी खरीद सकते हो, अन्यथा आप कहीं से भी इनको ले सकते हो और अपने घर में ज़रूर रखिएगा। तो ये जानकारी आपको कैसी लगी मित्रों, कमेंट में ओम नमः शिवाय जरूर लिखिएगा। मिलते हैं जल्दी, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। नमस्कार।